Hello and welcome back to my channel code with Laxu. आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि हम एक RealtimeDatabase के साथ कनेक्टेड वॉलपेपर एप्लीकेशन कैसे क्रिएट कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको दिखाती हूँ कि हमारा वॉलपेपर एप्लीकेशन कैसे दिखेगा और कैसे उसका यूज़ है। तो चलिए मैं आपको दिखाती हूँ कि हम आज की इस वीडियो में क्या क्रिएट करने वाले हैं, कौन सा एप्लीकेशन और वो कैसे दिखता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर देखिए ये मेरा फ़ोन का स्क्रीन है। तो यहाँ पर ये जो हमारा माई वॉल्स का एप्लीकेशन है, ये एप्लीकेशन आज हम क्रिएट करने वाले हैं। तो यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हो कि यहाँ पर सभी इमेजेस है वॉलपेपर, और अगर मुझे कोई भी यहाँ से वॉलपेपर सिलेक्ट करके अपना फ़ोन पे लगाना है तो मैं सिंपली करूँगी क्या, मैं कोई भी एक वॉलपेपर पर क्लिक करूँगी। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए नीचे हमने अप्लाई का बटन दिया है, तो अप्लाई के बटन पे क्लिक करते ही हम कुछ सेकंड वेट कर लेंगे, उसके बाद बैक करके देखते हैं। तो देखिए जो हमारा वॉलपेपर था वो सक्सेसफुली सेट हो गया है। तो आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे कि हम ये एप्लीकेशन को कैसे क्रिएट कर सकते हैं, कैसे इसमें ऐड इंटीग्रेट करेंगे और कैसे इसे PlayStore में पब्लिश करेंगे। तो चलिए हमारा वीडियो को स्टार्ट करते हैं। कोडिंग सेक्शन के वहाँ जाते हैं। तो सबसे पहले हमें करना क्या होगा, सबसे पहले तो हमें RealtimeDatabase के लिए एक Firebase में एक एप्लीकेशन को रजिस्टर करना होगा। तो यहाँ पर देखिए हमने गूगल क्रोम का ब्राउज़र को ओपन कर लिया है और यहाँ पर हमें सर्च करना होगा Firebase. Firebase सर्च करने के बाद जो भी ये फर्स्ट में ऑप्शन आएगा उस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आपके सामने ओपन हो जाएगा। आपको सिंपली गो टू कंसोल पर क्लिक करना है। गो टू कंसोल पर क्लिक करते ही कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। आपको सिंपली करना क्या होगा, ऐड प्रोजेक्ट के बटन पर क्लिक कर देना है और यहाँ पे बोल रहा है let's start with the name for your project. तो सबसे पहले हमें AndroidStudio में जाना होगा। AndroidStudio में जाने के बाद हमें फाइल पर क्लिक करना होगा, न्यू पर क्लिक करना होगा, then new project, और यहाँ से एम्प्टी एक्टिविटी को सिलेक्ट कर लेना है और यहाँ से एप्लीकेशन को नेम देना है। जैसे कि मैं इस एप्लीकेशन का नाम दूंगी माई वॉलपेपर्स, ओके, और यहाँ से फिनिश कर लेना है। हम कुछ सेकंड वेट कर लेते हैं जब तक हमारा एप्लीकेशन क्रिएट हो रहा है तब तक। तो यहाँ पर देखिए जो हमारा एप्लीकेशन था वो सक्सेसफुली क्रिएट हो गया है। अभी हमें क्या करना होगा, अभी हमें सिंपली हमारे गूगल क्रोम के जो Firebase का पेज ओपन था वहाँ जाना है और यहाँ पे प्रोजेक्ट नेम में जो भी हमने एप्लीकेशन का नाम दिया था वो हमें यहाँ लिखना है। जैसे कि मैंने माई वॉलपेपर्स लिखा था तो यहाँ पे भी मैं डालूंगी माई वॉलपेपर्स।
उसके बाद हमें सिंपली करना क्या होगा, कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। Then यहाँ से कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। उसके बाद सिलेक्ट एन अकाउंट बोल रहा है, तो यहाँ से क्रिएट न्यू अकाउंट कर लेना है। और यहाँ पे भी आपने जो अपने ऐप का नाम दिया था वही सेम नेम यहाँ पे भी डाल देना है। तो मैंने यहाँ पे भी माई वॉलपेपर्स करके डाल दिया। उसके बाद यहाँ से टर्म्स एंड कंडीशन को अग्री कर देना है, चेक बॉक्स को टिक कर देना है। Then create project के बटन पर क्लिक कर देना है। हम कुछ सेकंड वेट कर लेते हैं जब तक हमारा प्रोजेक्ट क्रिएट हो रहा है तब तक। तो यहाँ पर देखिए जो हमारा प्रोजेक्ट था वो सक्सेसफुली क्रिएट हो चुका है और यहाँ पे मैसेज आ गया है your new project is ready. तो सिंपली हमें कंटिन्यू पर क्लिक करना होगा। कंटिन्यू पर क्लिक करते ही एक न्यू इंटरफेस आपके सामने ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए ऐसा इंटरफेस आपके सामने ओपन हो जाएगा। आपको सिंपली करना क्या होगा, यहाँ से एंड्रॉयड को सिलेक्ट करना होगा। उसके बाद एक न्यू पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे बोल रहा है एंड्रॉयड का पैकेज नेम डालने। तो हमें सिंपली करना क्या होगा, हमें AndroidStudio में जाना होगा। AndroidStudio में जाने के बाद ग्रेडल स्क्रिप्ट को एक्सपांड करना होगा। Then यहाँ से सेकंड वाला जो ऑप्शन है build.gradle का, उस पर क्लिक करना होगा। क्लिक करते ही देखो जो एप्लीकेशन आईडी पे यहाँ पे जो ये लिखा है उसे कॉपी कर लेना है। यहाँ से कॉपी कर लेते हैं और यहाँ पे जाके इसको पेस्ट कर देंगे। अभी यहाँ पे बोल रहा है कि ऐप को कोई निकनेम देने का, तो मैं क्या करूँगी, जो हमारा एप्लीकेशन का नेम है सेम वही यहाँ पे भी लिख दूंगी, माई वॉलपेपर्स। अभी सिंपली रजिस्टर ऐप पर क्लिक कर देना है। उसके बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा जो सेकंड स्टेप में हमें बोल रहा है वो डाउनलोड गूगल service.json file. तो हमें सिंपली करना क्या होगा, डाउनलोड गूगल services.json file पर क्लिक करना होगा। क्लिक करते ही देखिए गूगल सर्विसेज का जो फाइल है वो डाउनलोड हो जाता है। तो हमें सिंपली ड्रॉप डाउन मेन्यू पर क्लिक करना होगा, शो इन फोल्डर करना होगा और यहाँ से ये फाइल को कॉपी करना होगा। राइट क्लिक करके मैं इसको कॉपी कर लेती हूँ। अभी हम अपने AndroidStudio में जाएंगे। AndroidStudio में जाने के बाद आपको सिंपली ये देखिए ये ड्रॉप डाउन मेन्यू जो दिख रहा है उस पर क्लिक करना होगा और यहाँ से प्रोजेक्ट को सिलेक्ट करना होगा। प्रोजेक्ट को सिलेक्ट करने के बाद जो आपका ऐप का नेम होगा उसको एक्सपांड करना होगा और यहाँ से ऐप जो फोल्डर है उस पर राइट क्लिक करना होगा और यहाँ से पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद आप ध्यान दीजिएगा कि इसका नाम सिर्फ गूगल सर्विसेज हो। ओके, तो यहाँ पर देखिए जो भी एक्स्ट्रा पार्ट था मैंने डिलीट कर दिया। उसके बाद आपको ओके कर देना है।
Then simply हम वापस वही स्टेप करेंगे, ड्रॉप डाउन मेन्यू पर क्लिक करेंगे और एंड्रॉयड पर वापस चले जाएंगे। उसके बाद हमें करना क्या होगा, इसे हम क्लोज कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पे हमें नेक्स्ट पर क्लिक कर देना होगा। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद ये हमें डिपेंडेंसीज ऐड करने बोल रहे हैं जो कि Firebase के हैं, जिसके थ्रू हम अपने ऐप को कनेक्ट करेंगे। तो सभी डिपेंडेंसी बहुत ज़रूरी होते हैं। तो सबसे पहले ये जो क्लास पाथ वाला डिपेंडेंसी है इसे मैं कॉपी कर लेती हूँ। कॉपी करने के बाद इसे देखिए जो ग्रेडल स्क्रिप्ट में फर्स्ट वाला build.gradle project है ना, उस पर क्लिक करना है। Then यहाँ पे क्लास पाथ के नीचे इसे पेस्ट कर देना है और यहाँ पे सिंक now पर क्लिक कर देना है। उसके बाद हमें करना क्या होगा, नीचे आना है हमें Firebase के पेज पे और यहाँ पे Java का ऑप्शन सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद हमें करना क्या होगा, जो ये इम्प्लीमेंटेशंस के डिपेंडेंसी है ये दोनों को इन्हें कॉपी करना होगा और यहाँ पे देखिए अभी सेकंड वाले build.gradle file में जाना होगा और यहाँ पे पेस्ट कर देना होगा। हम दोनों डिपेंडेंसीज को वन बाय वन पेस्ट कर देते हैं और यहाँ से हमें सिंक now के बटन पर क्लिक कर देना होगा और अभी यहाँ पे हमें नेक्स्ट के बटन पर क्लिक कर देना होगा। अभी यहाँ पे हमें नेक्स्ट जो ऑप्शन आ रहा है वो है कंटिन्यू टू कंसोल, तो वो ऑप्शन पर हमने क्लिक कर दिया। तो उसके बाद देखिए कुछ ऐसा इंटरफेस आपके सामने ओपन होके आएगा और यहाँ पे देखिए जो हमारा ऐप था वो सक्सेसफुली Firebase के अंदर रजिस्टर हो गया है। तो हमें अभी करना क्या होगा, हमें RealtimeDatabase को सेटअप करना होगा और स्टोरेज को भी सेटअप करना होगा। मैं आपको पूरा सिनेरियो समझा देती हूँ। सबसे पहले तो हमें स्टोरेज पर जाना होगा। स्टोरेज पर जाने के बाद यहाँ पे गेट स्टार्टेड के ऑप्शन पर क्लिक करना होगा और यहाँ से स्टार्ट इन टेस्ट मोड के ऑप्शन पर क्लिक करना होगा और यहाँ से नेक्स्ट और यहाँ से डन पर क्लिक करना होगा। हम कुछ समय वेट कर लेते हैं। कुछ समय वेट करने के बाद देखिए यहाँ पर कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन हो चुका है। तो अभी हमें करना क्या होगा, अभी हमें अपने WallpaperApp में जो डिस्प्ले करने वाली इमेजेस है वो यहाँ पर अपलोड करने होंगे। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, सबसे पहले तो मैं पिंटरेस्ट ऐप ओपन कर लेती हूँ। ओपन करने के बाद आपकी पसंद का जो भी आपका फेवरेट इमेजेस होगा आप यहाँ से उसे कॉपी करके वहाँ अपलोड करेंगे। मैं आपको सिखाती हूँ वन बाय वन कैसे करना है। ओके, तो यहाँ पर मुझे सबसे ज़्यादा तो कृष्णा के इमेजेस ही पसंद आते हैं, तो मैं यहाँ पे लिखती हूँ कृष्णा। कृष्णा सर्च करते ही यहाँ पर देखिए बहुत सारे कृष्णा के इमेजेस आ गए हैं। तो मैं सिंपली करती क्या हूँ, ये इमेजेस पर राइट क्लिक करती हूँ और सेव इमेजेस एज कर देती हूँ और यहाँ पे इनको नंबर दे देती हूँ 1। वैसे ही 2-3 इमेजेस में सिलेक्ट कर लेती हूँ और उसे सेव कर देती हूँ।
तो जैसे कि आपने देखा हमने बहुत सारा इमेजेस सेव कर लिया अपने फोल्डर में। तो हमें सिंपली करना क्या होगा, यहाँ पे अपलोड फाइल के बटन पर क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद जो भी हमने इमेजेस अभी डाउनलोड किए हैं उसे सभी को सिलेक्ट कर लेना है और यहाँ पे अपलोड कर देना है। तो हम कुछ सेकेंड वेट कर लेते हैं जब तक ये अपलोड हो रहा है। तो देखिए ये सारी इमेजेस जो है हमारे अपलोड हो चुके हैं। अभी हम करेंगे क्या, हमें बिल्ड के ऑप्शन पर जाना है और ये RealtimeDatabase का जो ऑप्शन है उस पर राइट क्लिक करना है और यहाँ पे open link in new tab करना है। तो अभी हम करेंगे क्या, ये जो इमेजेस है उस पर एक बार क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपको पता चल जाएगा कि वो कौन सा इमेजेस है। आपको नीचे स्क्रॉल करना है, फिर फाइल लोकेशन पर क्लिक करना है। Then यहाँ पे जो एक्सेस टोकन है ये टोकन को कॉपी कर लेना है और यहाँ पर जो हमने RealtimeDatabase का जो टैब ओपन किया था उसमें कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। तो आपको सिंपली क्रिएट डेटाबेस के ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ से जो भी डिफ़ॉल्ट सिलेक्टेड है उसे वैसे ही रहने देना है और नेक्स्ट करना है और यहाँ पे भी स्टार्ट इन टेस्ट मोड कर देना है और यहाँ से एनेबल कर देना है। उसके बाद हम कुछ समय वेट कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए आपके सामने सब सेटअप होने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। तो आपको सिंपली करना क्या होगा, ये वाली लाइन पर ऐसे ही कर्सर को रखते ही यहाँ पर देखिए ऐड का एक बटन दिख रहा है, उस पर क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको आपके डेटाबेस को एक नेम देना होगा, जैसे कि मैं इसे नेम दूंगी इमेजेस करके, और यहाँ से प्लस के बटन पर क्लिक करना होगा और यहाँ पे की में एक वैल्यू देना होगा, जैसे कि मैं दे देती हूँ 1, और यहाँ से इसके अंदर मैं सिलेक्ट कर लेती हूँ हमारा स्ट्रिंग। और जो हमने यहाँ पे स्टोरेज पे जो कॉपी किया था इमेजेस के नीचे जाके फाइल लोकेशन में एक्सेस टोकन को ये कॉपी किए थे, उसे सिंपली जाके यहाँ पे पेस्ट कर दूंगी और यहाँ से इसे ऐड कर दूंगी। ऐसे ही मैं सारे इमेजेस को इसके अंदर स्टोर कर दूंगी। तो चलिए मैं फटाफट इमेजेस को स्टोर कर देती हूँ। तो आप ध्यान दीजिएगा, ये वैल्यू का जब सिलेक्शन करते हैं ना तो स्ट्रिंग ही सिलेक्ट करिएगा, क्योंकि वो URL format में है, इसके लिए हमें स्ट्रिंग सिलेक्शन करना होगा। तो मैं फटाफट वो इमेजेस को लगा देती हूँ, सभी इमेजेस को वन बाय वन। तो यहाँ पर देखिए हमने बहुत हमने 3-4 फोटोज़ को हमने सेव कर लिया है अपने RealtimeDatabase में। अभी हम जाते हैं हमारे AndroidStudio के कोडिंग के सेक्शन में। तो चलिए वहाँ पे जाके हम आगे का कोड करते हैं। तो हमें सिंपली AndroidStudio को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद लेआउट में जाना है, जो भी हमारा एक्टिविटी मेन फाइल है XML का उसे ओपन कर लेना है। यहाँ से सिलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद जो ये टेक्स्ट है इसे डिलीट कर देना है। तो यहाँ पर हम अपने एक्टिविटी main.xml file में कोडिंग करना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग ने टेक्स्ट व्यू को डिलीट कर दिया। अभी हमें यहाँ पे एक रिसाइकलर व्यू चाहिए, इसलिए मैं यहाँ पे रिसाइकलर व्यू और इसका विड्थ दे देती हूँ 0 dp। Same for height also, इसका हाइट भी दे दूँगी 0 dp और इसे एक आईडी दे देती हूँ जिसके थ्रू हम इसे पहचान सके। तो मैं लिख देती हूँ RC main और इसको हम लोग प्रॉपरली सेट कर देते हैं। उसके लिए हमें लिखना होगा, मैं फटाफट आपको सेटअप करके दिखाती हूँ। एंड टू एंड ऑफ इसे पेरेंट, फिर स्टार्ट टू स्टार्ट ऑफ इसे भी parent, bottom to bottom off इसे भी पेरेंट कर देते हैं और यहाँ पे टॉप टू टॉप ऑफ इसे भी पेरेंट कर देते हैं। ओके, अभी यहाँ पे हमारा रिसाइकलर व्यू तो हो गया। अभी हमें हमारा डेटा लोड होगा तब तक हमें एक प्रोग्रेस बार को शो कराना है, इसके लिए मैं एक प्रोग्रेस बार भी यहाँ पे डिस्प्ले कराना चाहती हूँ। तो मैं प्रोग्रेस बार लिख देती हूँ और इसका विड्थ दे देते हैं रैप कंटेंट और हाइट भी दे देते हैं रैप कंटेंट और इसको भी एक आईडी दे देते हैं। आईडी होगा प्रोग्रेस बार। प्रोग्रेस बार इसे भी सेटअप कर देती हूँ सेंटर में। उसके लिए मुझे लिखना होगा एंड टू एंड ऑफ, इसको भी मुझे पेरेंट करना होगा, स्टार्ट टू स्टार्ट ऑफ इसको भी पेरेंट कर देते हैं, बॉटम टू बॉटम ऑफ इसे भी parent and then top to top off इसे भी पेरेंट। तो जैसे कि आप देख सकते हो, देखिए मेरा जो प्रोग्रेस बार है वो सेंटर पे लोड हो चुका है। ये हमारा जो एक्टिविटी मेन का जो कोडिंग था वो हो गया है। अभी हमें क्या करना होगा, अभी हमें एक अडेप्टर बनाना होगा। अडेप्टर बनाने के लिए हमें सिंपली करना क्या होगा, Java के फोल्डर के अंदर जो फोल्डर आता है com.xml.mywallpapers का, उस पर राइट क्लिक कीजिए, न्यू पर क्लिक कीजिए और यहाँ पे से Java क्लास सिलेक्ट कर लीजिए और यहाँ पर इसका नेम दे दीजिए वॉलपेपर अडेप्टर। इससे पहले हमें करना क्या होगा, हमने अभी एक्टिविटी मेन के अंदर जो हमारा डेटा आएगा उसे रिसाइकलर व्यू में डिस्प्ले कराने के लिए हमने कोडिंग किया। अभी हमें एक और लेआउट बनाना होगा जिसमें हमारा जो डेटा लोड होगा वो कैसे लोड होगा वो उसे दिखाना है। तो चलिए हम एक नया लेआउट फाइल बना लेते हैं, उसका नाम रखेंगे कस्टम लेआउट करके, न्यू। तो यहाँ पर देखिए न्यू लेआउट क्रिएट करने के लिए क्या करना होगा, सबसे पहले हमें लेआउट पर राइट क्लिक करना होगा और यहाँ पे से न्यू पर क्लिक करना होगा और यहाँ से लेआउट रिसोर्स फाइल को सिलेक्ट कर लेना है और इसका नाम दे देते हैं कस्टम लेआउट और यहाँ से इसे स्प्लिट कर लेना है।
तो इसके बाद हमें इसे कस्टमाइज़ करना है। तो सबसे पहले हमारा जो इमेजेस होगा वो एक कार्ड व्यू के अंदर स्टोर होगा। इसके लिए मैं यहाँ पर मटेरियल कार्ड व्यू का यूज़ करूँगी। तो यहाँ पर मैं मटेरियल कार्ड व्यू सिलेक्ट कर लेती हूँ और इसका विड्थ मैच पेरेंट ही रहने दो, हाइट कर देते हैं 300 dp और इसका कार्ड कॉर्नर रेडियस दे देते हैं 5 dp और इसका लेआउट मार्जिन दे देते हैं 5 dp। और इसके अंदर एक इमेज भी होगा, इसके लिए हम यहाँ से इमेज भी सिलेक्ट कर लेते हैं। इसका हाइट और वेट दे देते हैं मैच पेरेंट मैच पेरेंट और इसका स्केल टाइप दे देते हैं सेंटर क्रॉप और इसको एक आईडी दे देते हैं, उसका नाम होगा IMG और यहाँ से इसे क्लोज कर लेते हैं। अभी हमें सिंपली करना क्या होगा, जो हमने वॉलपेपर अडेप्टर क्लास बनाया वहाँ पे जाना होगा और वहाँ पे लिखना होगा wallpaper adapter extends recycler view dot adapter और यहाँ पे जो हमने वॉलपेपर जो हमने अडेप्टर का नेम दिया है वो पास कर देना है। वॉलपेपर अडेप्टर डॉट यहाँ पे लिखना होगा my view holder. उसके बाद यहाँ पे सेंटर पे कर्सर रख के ऑल्ट एंटर क्लिक कर देना और इम्प्लीमेंट ऑल मेथड पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर देखिए सभी मेथड्स इम्प्लीमेंट हो गए और यहाँ पे जहाँ पे एरर आ रहा है वहाँ पे फिर से ऑल्ट एंटर कर देना है और create class my view holder कर देना है। और यहाँ पे भी वापस एरर आ रही है वहाँ पे कर्सर रखना है और यहाँ पे भी ऑल्ट एंटर कर देना है। सेम जहाँ जहाँ एरर आ रही है वहाँ पे ऑल्ट एंटर करके एंटर कर देना है। तो यहाँ पर देखिए जितने भी एरर्स थे वो हमारे चले गए। तो अभी सबसे पहले हमें करना क्या होगा, हमें सबसे पहले एक एरे लिस्ट बनाना होगा। तो एरे लिस्ट बनाने के लिए हमें क्या करना होगा, यहाँ पे लिखना होगा private array list. Array list का डेटा टाइप क्या होगा हमारा, स्ट्रिंग। तो यहाँ पे हम लिखते हैं स्ट्रिंग और यहाँ पे लिस्ट। यहाँ पे हमें एक कंटेक्स्ट भी बनाना होगा क्योंकि वॉलपेपर अडेप्टर को हम कंटेक्स्ट के थ्रू दूसरे एक्टिविटी में फेच करेंगे। इसके लिए यहाँ पे लिखना होगा प्राइवेट कंटेक्स्ट और यहाँ पे कंटेक्स्ट। तो यहाँ पर देखिए जो एरर आ रहा है वहाँ पे कर्सर रखना है और ऑल्ट एंटर प्रेस कर देना है। उसके बाद इसका हमें कंस्ट्रक्टर बनाना होगा। तो AndroidStudio में कंस्ट्रक्टर बनाना बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। आपको क्या करना होगा, ऑल्ट इंसर्ट को प्रेस करना होगा और देखिए जो फर्स्ट ऑप्शन है कंस्ट्रक्टर का उस पर क्लिक कर देना है और यहाँ से दोनों कंट्रोल ए करके ऑल को सिलेक्ट करके ओके कर देना है। तो यहाँ पर देखिए जो हमारा कंस्ट्रक्टर था वो सक्सेसफुली क्रिएट हो चुका है। अभी हमें यहाँ पे क्या करना होगा, हम ऑन क्रिएट व्यू होल्डर पे हम अपना कोडिंग स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर हमें लिखना होगा व्यू, फिर इस व्यू वेरिएबल को एक नेम दे देते हैं, view is equals to layout inflater dot from, यहाँ पे कंटेक्स्ट पास कर देंगे और यहाँ पे dot inflate r dot layout डॉट जो हमने बनाया था ना कस्टम लेआउट, उसे हम अडेप्टर के थ्रू फेच कराएंगे, क्योंकि हमारा डेटा कैसे दिखे वो हम कस्टम लेआउट में जो हमने दिया था इंटरफेस कैसे दिखना चाहिए तो हम वहीं से लेंगे कस्टम लेआउट के थ्रू। तो यहाँ से हम कस्टम लेआउट को सिलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पे हमें लिखना होगा पेरेंट और यहाँ पे फॉल्स, और यहाँ पे हमें लिखना होगा return new my view holder, और यहाँ पे वी का जो वेरिएबल था वो पास कर देंगे। और यहाँ पे गेट आइटम काउंट में हमें लिखना होगा रिटर्न लिस्ट डॉट साइज। ये लिस्ट कहाँ से, जो एरे यहाँ पे बनाए थे ना हम लोग ने एरे लिस्ट, उसका वेरिएबल का नाम को यहाँ पास कर देना है। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि हमारे कस्टम लेआउट में क्या क्या है। तो यहाँ देखिए हमारे कस्टम लेआउट में इमेजेस ही होंगे। तो यहाँ पे जो इमेज व्यू का जो आईडी दिया है वो यहाँ पे वॉलपेपर अडेप्टर में इनिशियलाइज करना होगा। तो यहाँ पर हमें लिखना होगा इमेज व्यू, और यहाँ पे इमेज व्यू का एक वेरिएबल का नेम दे देते हैं, और यहाँ पे ऑल्ट एंटर करके इंपोर्ट कर देना है। इंपोर्ट करने के बाद यहाँ पे हमें इसको इनिशियलाइज करना होगा, फाइंड व्यू बाय आईडी करना होगा। उसके लिए क्या करना होगा, यहाँ पर लिखना होगा image view is equals to item view dot find view by ID, और यहाँ पे r.id जो भी हमने इमेज को आईडी दिया था वो लिख देना है। यहाँ पर देखिए ये आईडी जो हमने दिया था वो सेम यहाँ पर हमने लिखा है, तो आप कंफ्यूज मत होइएगा। और अभी हमें करना क्या होगा, अभी हम ऑन बाइंड व्यू होल्डर पर कोडिंग करेंगे। तो इसके लिए लिखना होगा सबसे पहले ग्लाइड डॉट, तो सबसे पहले ग्लाइड का पैकेज इंपोर्ट करना होगा हमें। तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, हम गूगल क्रोम में जाएंगे और यहाँ पे लिखेंगे ग्लाइड डिपेंडेंसी, और जो भी फर्स्ट वाला ऑप्शन आएगा उस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करते हैं और यहाँ पर देखिए ग्लाइड का जो डिपेंडेंसी है उसे कॉपी कर लेते हैं। ग्लाइड हम यूज़ कर रहे हैं क्योंकि हमें अपने डेटा को इमेज व्यू में दिखाना है, तो ग्लाइड हेल्प करता है हमारे डेटा को इमेज व्यू में डिस्प्ले कराने के लिए। तो इसके लिए हमें ग्लाइड डिपेंडेंसी की ज़रूरत पड़ेगी। तो यहाँ पर हमारा जो डिपेंडेंसी है वो ऐड हो रहा है, हम कुछ समय वेट कर लेते हैं। तो देखिए जो हमारा ग्लाइड का जो डिपेंडेंसी था वो ऐड हो चुका है। तो अभी हम आगे का कोड लिखते हैं। तो हमें लिखना होगा ग्लाइड डॉट वेट, फिर यहाँ पे हमें कंटेक्स्ट देना होगा, फिर यहाँ पे डॉट लोड, लोड कहाँ से करना है, लिस्ट डॉट गेट, और यहाँ पे पोजीशन पास कर देना है। तो यहाँ पर गेट पोजीशन के बाद हमें लिखना होगा डॉट इनटू, और यहाँ पे हमें अपना इमेज व्यू का लोकेशन देना होगा। तो यहाँ पर हमें लिखना होगा होल्डर डॉट इमेज व्यू।
अभी कभी भी जो हमारा डेटा लोड होगा उसके जब उस पर जब यूज़र क्लिक करेगा तो क्या होना चाहिए, उसके लिए हमें यहाँ पे ऑन क्लिक लिसनर सेट करना होगा। तो उसके लिए लिखना होगा holder dot item view dot set on click listener new view on click listener, ऐसे करके हमें ऑन क्लिक लिसनर को ऐड कर लेना है। अभी हम जाते हैं हमारे मेन एक्टिविटी में। ये सेक्शन को हम थोड़ी देर में कंप्लीट करेंगे क्योंकि इससे पहले हमें मेन एक्टिविटी में जाना होगा और वहाँ कोडिंग करना होगा। चलिए हम अपने मेन एक्टिविटी डॉट Java में कोड लिखना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमें करना क्या होगा, कोड लिखने से पहले हम करते क्या है, हम सभी डिपेंडेंसीज को ऐड कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमें ये और डिपेंडेंसी ऐड करने होंगे जो कि Firebase के हैं। तो यहाँ पर देखिए ये नोटपैड में जो डिपेंडेंसी है यहाँ से मैं कॉपी कर लेती हूँ और यहाँ पे पेस्ट कर देती हूँ। और ये अप्लाई प्लगइन सर्विसेज का भी जो लाइन है यहाँ से कॉपी कर लेती हूँ और यहाँ से पेस्ट कर देती हूँ। आप ध्यान दीजिएगा कि ये जो डिपेंडेंसी है ये ऐड करना बहुत ज़रूरी होते हैं। अगर आपने ये ऐड नहीं किया तो आपके एप्लीकेशन में कहीं ना कहीं एरर थ्रो करेगी। तो आप टेंशन मत लीजिएगा, मैं ये डिपेंडेंसी को अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डालूंगी तो वहाँ से आप इसे एक्सेस कर सकते हो। तो यहाँ पर देखिए डिपेंडेंसी ऐड करने के बाद हमने सिंक now पर क्लिक किए तो वो ऐड हो चुका है। अभी हमें सिंपली क्या करना होगा, अभी हमें Firebase डेटाबेस रेफरेंस का जो डिपेंडेंसी है वो भी ऐड करना होगा। तो उसके लिए हमें सिंपली करना क्या होगा, टूल्स पर जाना है। टूल्स पर जाने के बाद Firebase पर क्लिक करना है। उसके बाद हम कुछ सेकेंड वेट कर लेते हैं। वेट करने के बाद आपको कुछ देखिए इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो आपको यहाँ से रियल टाइम डेटाबेस पर क्लिक करना है और यहाँ पे get started with real time database पर क्लिक करना है। तो आप अगर ये दोनों डिपेंडेंसी पहले ऐड कर लेते हो तो यहाँ पे कनेक्टेड दिखाएगा, नहीं ऐड करे रहोगे तो यहाँ पे कनेक्ट करने के लिए बोलेगा। तो आप दोनों वे से कर सकते हो, यहाँ से भी या फिर मैनुअली भी ऐड कर सकते हो। और अभी हमें ये वाला डिपेंडेंसी को भी ऐड करना है क्योंकि हम रियल टाइम डेटाबेस को एक्सेस कर रहे हैं इसके लिए। तो हमें यहाँ पर add the real time database SDK to your app पर क्लिक करते हैं, फिर यहाँ से एक्सेप्ट चेंजेस करते हैं। तो हम कुछ सेकंड वेट कर लेते हैं जब तक वो डिपेंडेंसी ऐड हो रही है तब तक इसे हम मिनिमाइज़ कर लेते हैं। तो वो dependencies Firebase real time database के सारे डिपेंडेंसी ऐड हो चुके हैं। अभी हमें करना क्या होगा, मेन एक्टिविटी डॉट Java में जाना होगा और यहाँ पर कोडिंग करना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर हम सभी वेरिएबल्स को इनिशियलाइज करेंगे जो भी एक्टिविटी मेन में है। जैसे कि यहाँ पर हमारा रिसाइकलर व्यू है, प्रोग्रेस बार है, तो सभी को हमें इनिशियलाइज करना पड़ेगा। उसके लिए हमें लिखना होगा प्राइवेट रिसाइकलर व्यू, और यहाँ रिसाइकलर व्यू का एक वेरिएबल, वैसे ही प्राइवेट प्रोग्रेस बार और उसका एक वेरिएबल नेम प्रोग्रेस बार, और इसके नीचे लिखना होगा प्राइवेट डेटाबेस रेफरेंस और यहाँ पे डेटाबेस रेफरेंस। उसके बाद हमें प्रोग्रेस बार भी लिख लिए, डेटाबेस रेफरेंस, एक एरे लिस्ट भी बनाना होगा, प्राइवेट एरे लिस्ट, और इसका डेटा टाइप होगा स्ट्रिंग और इसे एक नेम देंगे लिस्ट। फिर यहाँ पे अपने वॉलपेपर अडेप्टर को भी इनिशियलाइज करना है, प्राइवेट वॉलपेपर अडेप्टर, फिर उसको भी एक नेम दे देते हैं वॉलपेपर अडेप्टर। तो यहाँ पर हमें करना क्या होगा, सबसे पहले हम डेटाबेस रेफरेंस को इनिशियलाइज कर देते हैं। तो उसके लिए कैसे करना होगा, लिखना होगा यहाँ पर database reference is equals to Firebase database dot get instance dot get reference और यहाँ पे डॉट करके चाइल्ड, और यहाँ पे चाइल्ड के अंदर आप क्या लिखेंगे पता है, यहाँ पर चाइल्ड के अंदर हम जो हमने अपने डेटाबेस में जो डेटाबेस का नाम दिया था ना इमेजेस, वो वहाँ पर लिखेंगे। तो आप देख लीजिएगा कि स्पेलिंग मिस्टेक ना हो, इमेजेस है प्रॉपरली तो आप वहाँ पे भी इमेजेस ही लिखना, अगर आपने स्पेलिंग मिस्टेक किया तो आपको आगे जाके इशू हो जाएगी। तो यहाँ पर हमने Firebase डेटाबेस को इनिशियलाइज कर दिया। उसके बाद हम रिसाइकलर व्यू लोगों को इनिशियलाइज कर देते हैं। Recycler view is equals to find view by ID r.id.rc main। ये कहाँ से लिया हमने, जो हमने एक्टिविटी main.xml में ID दिया था रिसाइकलर व्यू को, वो हमने यहाँ पर इनिशियलाइज किया। Same for progress bar also, progress bar के लिए भी progress bar is equal to find view by ID और इसके अंदर लिखेंगे r.id.progress bar। अभी हम यहाँ पे एक मेथड बनाएंगे गेट डेटा का। तो यहाँ पर मैं एक मेथड बना लेती हूँ जिससे हम सारे डेटा को फेच करेंगे। यहाँ पे ऑल्ट एंटर करके क्रिएट मेथड करके मेथड को क्रिएट कर लेना है। इसके अंदर हमें करना क्या होगा, हमें लिखना होगा database reference dot add value event listener और यहाँ पे न्यू वैल्यू इवेंट लिसनर, और यहाँ पर इसे हमें क्लोज कर लेना है। ऑन कैंसल्ड में अगर एरर आई तो हमें यहाँ पे लिखना होगा टोस्ट, एक टोस्ट ले देते हैं। यहाँ पे हम क्या करते हैं मेन एक्टिविटी डॉट this और यहाँ पे हम लिखेंगे टेक्स्ट में एरर और यहाँ पे plus error dot get message, ताकि जो भी मैसेज हो वो हमें डिस्प्ले हो जाए। और यहाँ पर हम प्रोग्रेस बार को गॉन कर देते हैं। तो यहाँ पे लिखते हैं progress bar dot set visibility गॉन। और यहाँ पर हमें लिखना होगा, पर सबसे पहले तो हमें हमारा जो एरे लिस्ट था उसको इनिशियलाइज करना होगा। उसके लिए हमें लिखना होगा list is equals to new array list, ऐसे करके इसे इनिशियलाइज कर देंगे। इसके पहले हम वो प्रोग्रेस बार को यहाँ पे भी विजिबिलिटी उसका गॉन रख देते हैं, progress bar dot set visibility और यहाँ से गॉन। ओके, फिर अभी हम यहाँ पे फॉर ईच लूप चलाएंगे, तो फॉर और यहाँ पे हमें लिखना है डेटा स्नैपशॉट। ये देखिए ये और ये प्रॉपर होना चाहिए, फॉर डेटा स्नैपशॉट, फिर इसे एक वेरिएबल नेम दे देते हैं शॉर्ट, फिर यहाँ पे स्नैपशॉट डॉट गेट चिल्ड्रन लिख देना है और यहाँ से कर्ली ब्रेसेस ओपन कर लेना है। और यहाँ पर हमें लिखना क्या होगा, string data is equal to short, जो ऊपर वाला वेरिएबल नेम दिया था वही शॉर्ट डॉट गेट वैल्यू। यहाँ पर देखिएगा आप जो गेट वैल्यू सिलेक्ट कर रहे हो वो एक ऑब्जेक्ट ही हो, गेट वैल्यू, और यहाँ से क्लोज कर देना है get value dot to string करके। Okay, get value dot to string, और यहाँ पर हमें लिखना होगा लिस्ट डॉट ऐड और यहाँ पे डेटा पास कर देंगे। तो यहाँ पर देखिए जो हमारा फॉर ईच लूप था वो कंप्लीट हो गया है। हमें रिसाइकलर व्यू को सेट करना है, अडेप्टर सेट करना है। इसके लिए हमें लिखना होगा recycler view dot set layout manager, set layout manager new. यहाँ से हम ग्रिड लेआउट मैनेजर को सिलेक्ट कर लेते हैं। सबसे पहले हमें एक्टिविटी को पास करना होगा, तो हम लिखते हैं मेन एक्टिविटी डॉट this, फिर यहाँ पे 2, हम स्पैन काउंट दे देते हैं 2। फिर यहाँ पर हम वॉलपेपर एडेप्टर को इनिशियलाइज कर देते हैं, तो लिखना होगा wallpaper adapter is equals to new wallpaper adapter, और इसके अंदर हमें लिस्ट को पास करना होगा। लिस्ट पास करने के बाद हमें कंटेक्स्ट देना होगा, तो हमें ये एक्टिविटी को पास करेंगे, मेन एक्टिविटी डॉट this. उसके बाद हमें अडेप्टर को सेट करना होगा, तो हमें लिखना होगा recycler view dot set adapter, और यहाँ पे हमें वॉलपेपर अडेप्टर को पास कर देना होगा। और यहाँ पर हमें फिर से अपना प्रोग्रेस बार की विजिबिलिटी को गॉन कर देना होगा, तो उसके लिए हम लिखेंगे progress bar dot set visibility और यहाँ से गॉन। ओके, तो यहाँ पर जो अपना मेन एक्टिविटी का जो कोडिंग था वो पूरा कंप्लीट हो चुका है। अभी हमें करना क्या होगा, अभी हमें एक न्यू एक्टिविटी क्रिएट करना होगा। वो एक्टिविटी का नाम हम रखते हैं फुल इमेज एक्टिविटी, क्योंकि वो वाले एक्टिविटी में हम पूरा इमेज को देख सकती हूँ और उसे अब उसमें एक अप्लाई बटन लगाएंगे जिसके थ्रू हम अपने वॉलपेपर को सेट करेंगे। तो चलिए हम वो एक्टिविटी को क्रिएट करते हैं। तो एक्टिविटी को क्रिएट करने के लिए आपको सिंपली करना क्या होगा, ये जो Java के फोल्डर के नीचे जो com.example.mywallpapers का जो फोल्डर है उस पर राइट क्लिक करना होगा, then new पे क्लिक करना होगा और यहाँ पर एक्टिविटी पे क्लिक करना होगा और यहाँ से एम्प्टी एक्टिविटी सिलेक्ट कर लेना है और ये एक्टिविटी का नेम दे देना है फुल इमेज एक्टिविटी और यहाँ से एंटर कर देना है। एंटर करने के बाद आप देखोगे कि जो आपका फुल इमेज एक्टिविटी है वो क्रिएट होके तैयार हो चुका है। अभी हम इसके एक्टिविटी XML file को हम कस्टमाइज़ करेंगे। तो उसके लिए हमें करना क्या होगा, एक्टिविटी फुल इमेज पर जाना होगा और यहाँ से स्प्लिट कर देना होगा। चलिए हम अपना एक्टिविटी फुल इमेज को कस्टमाइज़ करना स्टार्ट करते हैं XML file को। तो यहाँ पर हमें एक इमेज व्यू चाहिए रहेगा और एक बटन। तो सबसे पहले हमें इमेज व्यू को इनिशियलाइज करते हैं। इमेज व्यू इसका विड्थ और हाइट देते हैं मैच पेरेंट मैच पेरेंट, और इसको आईडी दे देते हैं आईडी, और यहाँ पे फुल IMG। उसके बाद इसे फुल स्क्रीन में होना चाहिए, इसके लिए हम इसे प्रॉपर सेट कर देते हैं। Start to start off, end to end of parent and then top to top of, ये भी पेरेंट होगा, और लास्ट होगा बॉटम टू बॉटम ऑफ, ये भी पेरेंट कर देंगे। ओके, और अभी हमें एक बटन की ज़रूरत पड़ेगी ताकि हम अपने वॉलपेपर को सेट कर सकें। तो उसके लिए हम मटेरियल बटन यूज़ करेंगे और यहाँ पे इसका हाइट और विड्थ दे देंगे रैप कंटेंट रैप कंटेंट, और इसे बॉटम में सेट करना है, इसके लिए हम इसे दे देंगे start to start of parent, top to top of, ये भी पेरेंट कर देते हैं, बॉटम टू बॉटम ऑफ, ये भी पेरेंट कर देते हैं, bottom to bottom of parent, end to end of parent. तो यहाँ पर सिंपली ये टॉप वाले को हटा देना है। तो यहाँ पर हमें स्टार्ट टू स्टार्ट ऑफ देंगे, बॉटम टू बॉटम ऑफ और एंड टू एंड ऑफ वाला दे देंगे ताकि वो एग्जैक्टली एट the bottom पे सेट हो जाए। अभी हम उसके ऊपर टेक्स्ट लिखेंगे, मैं टेक्स्ट दिखाना चाहती हूँ अप्लाई करके। तो यहाँ पर देखिए अप्लाई का जो टेक्स्ट था वो ऑलरेडी ऐड हो चुका है। अभी हम ये टेक्स्ट को एक आईडी देंगे, तो हम लिखेंगे आईडी और इसको दे देती हूँ मैं अप्लाई बटन। ओके, अभी हमें क्या करना होगा, अभी हमें वॉलपेपर अडेप्टर में जाना होगा। जो भी हमें डेटा जो फ्रंट पेज में मिल रही है उस पर क्लिक करेंगे तो नेक्स्ट पेज में जाने के लिए हमें यहाँ पे इंटेंट से डेटा पास करना होगा। तो डेटा पास करने के लिए हमें लिखना क्या होगा, इंटेंट फिर intent is equals to new intent. यहाँ पर हमें कंटेक्स्ट पास करना होगा और यहाँ पर जो एक्टिविटी जहाँ पे हम डेटा पास कर रहे हैं वो तो हमें लिखना होगा full image activity dot class. हमें यहाँ पर लिखना क्या होगा, या इंटेंट डॉट पुट एक्स्ट्रा और यहाँ पर हम इमेज करके एक नेम पास कर दें इमेज, और यहाँ पे से कहाँ से पास कर रहे हैं उसे लिस्ट डॉट गेट पोजीशन लिखना होगा और यहाँ से कंटेक्स्ट डॉट स्टार्ट एक्टिविटी और यहाँ पे इंटेंट पास कर देना है। तो ये हो गया, हमने डेटा जो है वो पास कर दिया फुल इमेज एक्टिविटी में। अभी हम फुल इमेज एक्टिविटी में कोडिंग करना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमें करना क्या होगा, यहाँ पर हमें इमेज व्यू और बटन को इनिशियलाइज करना होगा। तो उसके लिए हमें लिखना होगा इमेज व्यू, फिर इस वेरिएबल को एक नेम दे देंगे। यहाँ पे एरर आ रही होगी तो ऑल्ट एंटर करके इंपोर्ट क्लास कर देना है। और इमेज व्यू हो गया और एक था मटेरियल बटन, तो यहाँ पर मटेरियल बटन को भी पास कर देते हैं। इनका फाइंड व्यू बाय आईडी कर देते हैं। तो हमें लिखना होगा image view is equals to find view by ID r dot ID। तो यहाँ पे इमेज नहीं, हमारा जो आईडी था वो था फुल इमेज, और material button is equals to find view by ID r dot ID, और यहाँ पे हमें क्या पास करना है, अप्लाई बटन। जो सारे हम लोग ने एक्टिविटी फुल इमेज में दिए थे ना आईडीज, वो सारे आईडी यहाँ पे हमें पास करने होंगे। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं। तो अभी हमें करना क्या होगा, ग्लाइड से डेटा को यहाँ पे फेच करना होगा, जो इंटेंट से पास किए वो डेटा को गेट करना होगा। तो इसके लिए हमें लिखना होगा ग्लाइड डॉट विथ और यहाँ पे हमें एक्टिविटी को पास करना होगा दिस, और उसके बाद लिखना होगा लोड और यहाँ पे get intent dot get string extra, और यहाँ पे जो इमेज करके एक वेरिएबल पास किए थे ना वो हमें यहाँ पे लिखना होगा। आप देखिएगा कि ये जो टेक्स्ट है और जो हमने वॉलपेपर अडेप्टर में जो ये इमेज का टेक्स्ट है वो एग्जैक्टली सेम है कि नहीं। अगर वो सेम नहीं होगा तो आगे जाके इशू आ जाएगा। तो ऐसे लिखने के बाद, इमेज लिखने के बाद डॉट हमें कहाँ चाहिए, इनटू, और यहाँ से हम इमेज व्यू को पास कर देंगे, इनटू इमेज व्यू। ओके, अभी हमें अप्लाई बटन के ऊपर क्लिक करते ही हमारा वॉलपेपर सेट हो जाना चाहिए। इसके लिए हम अप्लाई बटन के ऊपर ऑन क्लिक लिसनर लगाएंगे। तो हम लिखेंगे material button dot set on click listener, यहाँ पे new view on click listener, यहाँ पे एक मेथड बना देती हूँ सेट बैकग्राउंड, उसके बाद इसे ऑल्ट एंटर कर देती हूँ। इसका एक मेथड बनाती हूँ, create method full image activity के अंदर। इसके बाद हमें यहाँ पर लिखना होगा वॉलपेपर मैनेजर, फिर यहाँ पर इसका एक वेरिएबल बनाना है is equals to wallpaper manager dot, यहाँ पे हमें लिखना होगा गेट इंस्टेंस, फिर यहाँ पे गेट एप्लीकेशन कंटेक्स्ट लिखना है। उसके बाद हमें लिखना होगा manager wallpaper manager dot set bitmap, और इसके पहले हमें लिखना यहाँ पर एक और लाइन लिखना होगा, वो लाइन है बिटमैप, और यहाँ पे उसका वेरिएबल का एक नेम दे देंगे बिटमैप is equals to, फिर उसके अंदर लिखना होगा, यहाँ पर देखिए डबल पैरेंथेसिस आना चाहिए, ओके। यहाँ पर लिखना होगा बिटमैप ड्रॉएबल, बिटमैप ड्रॉएबल, फिर उसके बाहर लिखना होगा image view dot get drawable, और यहाँ से इसके बाहर डॉट गेट बिटमैप, ओके। ये लिखते ही और यहाँ पे wallpaper manager dot set bitmap और यहाँ पे बिटमैप को पास कर देना है। तो यहाँ पर देखिए एरर थ्रो कर रहा है। ये एरर इसलिए थ्रो कर रहा है क्योंकि हमने अपने मैनिफेस्ट फाइल में सेट वॉलपेपर का परमिशन नहीं डाला है। तो यहाँ पर परमिशन डालने के लिए आप सिंपली ऑल्ट एंटर कर दीजिएगा और यहाँ से add permission set wallpaper click कर देना है। और यहाँ पे देखिए हम देखते हैं हमारा सेट वॉलपेपर का परमिशन ऐड हुआ है कि नहीं। तो यहाँ पर देखिए वो परमिशन ऐड हो चुका है। हमें इंटरनेट का भी परमिशन चाहिए रहेगा तो हम इंटरनेट का परमिशन भी डाल देते हैं। यहाँ पर देखिए एरर थ्रो कर रही है तो इसे हम ऑल्ट एंटर करते हैं, यहाँ पर अराउंड विद ट्राई कैच कर लेते हैं, ओके। और यहाँ पर अगर एरर आई तो एक टोस्ट दिखा देंगे। तो टोस्ट में हम लिखते हैं जो भी एक्टिविटी का नेम है उसको पास करेंगे, फुल एक्टिविटी डॉट this, और यहाँ पे जो भी एरर होगा plus e dot get message, okay. तो चलिए हम देखते हैं हमारा सभी कोडिंग प्रॉपरली हुआ है कि नहीं। यहाँ पर हमने सेट कर लिया है, मेन एक्टिविटी भी प्रॉपर है, वॉलपेपर अडेप्टर भी प्रॉपर है। अब ध्यान दीजिएगा कि आपने वॉलपेपर का परमिशन और इंटरनेट का परमिशन आपने मैनिफेस्ट फाइल में दिया है कि नहीं। अगर नहीं दिया होगा तो आपके एप्लीकेशन रन करोगे तो ज़रूर प्रॉब्लम आएगी। तो चलिए मैं अपने प्रोग्राम को रन करके दिखाती हूँ आपको। तो यहाँ पर मैंने रन के बटन पर क्लिक कर दिया। यहाँ से मैं वॉइस ओवर को एनेबल कर देती हूँ ताकि आपको मेरा मोबाइल स्क्रीन लैपटॉप के स्क्रीन पर दिखे। यहाँ पर मेरा वॉइस ओवर एप्लीकेशन ओपन हो रहा है। यहाँ से मैं व्यू डिवाइस कर देती हूँ।
और यहाँ पर दिखाती हूँ, देखो जो मेरा एप्लीकेशन था वो सक्सेसफुली रन हो चुका है। और यहाँ पर आप देखिए वॉलपेपर देख सकते हैं, ये वही वॉलपेपर्स हैं जो हमने स्टार्टिंग में ऐड किए थे। तो अगर मेरे को ये वाला वॉलपेपर को अपने डिवाइस में सेट करना है तो मुझे सिंपली करना क्या होगा, ये जो फुल स्क्रीन में नहीं आ रही है इसके लिए मुझे यहाँ पे एक्टिविटी फुल इमेज में जाना होगा और जो ये इमेज व्यू है इसका स्केल टाइप को कर देना होगा। यहाँ पर एंड्रॉयड स्केल टाइप और यहाँ से सेंटर क्रॉप और इससे रन कर देना है ताकि वो पूरे फुल स्क्रीन में दिखाई दे। तो हम कुछ सेकंड वेट कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए सेंटर क्रॉप करते ही जो अभी हमारा इमेज था वो फुल स्क्रीन में हो गया है। अभी अगर मुझे ये इमेज को अपना वॉलपेपर रखना है तो मैं सिंपली अप्लाई बटन पर क्लिक करूँगी और यहाँ से मैं बैक हो जाती हूँ। अभी देखती हूँ कि मेरा वॉलपेपर सेट हुआ कि नहीं। तो यहाँ पर देखिए जो मेरा वॉलपेपर था वो सक्सेसफुली सेट हो गया है। तो यहाँ पर देखिए जो ये मेरा वॉलपेपर है, अगर आप चाहते हो इसका लोगो बदलना, मैं आपको दिखाती हूँ। आपके फ़ोन में अगर आपने वॉलपेपर ऐप को रन किया है तो वो आपको कुछ ऐसे इंटरफेस से दिखाई देगी। देखिए माई वॉलपेपर्स का। अगर आपको ये लोगो को चेंज करना है तो आपको क्या करना होगा, आपको सिंपली गूगल क्रोम में जाना है। जाने के बाद एक फ्लैटिकॉन करके एक वेबसाइट है, वो सर्च करना है, flaticon.com। वहाँ पर जाने के बाद आप सर्च कर लेना वॉलपेपर्स, फिर एंटर कर देना। फिर उसके बाद यहाँ पे बहुत सारे वॉलपेपर्स के जो लोगो होंगे वो डिस्प्ले हो जाएंगे। तो अगर मुझे ये वाला भी बहुत अच्छा लग रहा है तो ये वाला लोगो मुझे चाहिए तो मैं इस पर क्लिक करूँगी और यहाँ से PNG पर क्लिक करती हूँ, यहाँ से फ्री डाउनलोड। तो यहाँ पर मेरा जो इमेज है वो देखिए डाउनलोड हो चुका है। अभी मैं फाइल एक्सप्लोरर में जाऊँगी। जाने के बाद जो भी मेरा इमेजेस डाउनलोड हुआ फर्स्ट वाला, उसे यहाँ से वो लोगो को कॉपी कर लूँगी, कॉपी। अभी मैं अपने AndroidStudio में जाऊंगी। AndroidStudio में जाने के बाद ड्रॉएबल पर राइट क्लिक करूंगी और यहाँ से पेस्ट कर दूंगी और यहाँ से ड्रॉएबल को सिलेक्ट करके ओके कर दूंगी और यहाँ से इसका नाम दे दूंगी लोगो और यहाँ से ओके। अभी मैं अपने मैनिफेस्ट फोल्डर के अंदर जाऊंगी। फोल्डर के अंदर जाने के बाद जो भी ये देखो आइकन का ये है उसे मैं यहाँ से डिलीट कर दूंगी। यहाँ पे सिंपली लोगो लिखूंगी। तो देखिए जो भी हमने इमेज अभी चेंज किया था वही पे भी डिस्प्ले हो जाएगा। यहाँ पे भी मैं लोगो ही दूंगी, तो यहाँ पे सिंपली मैं लिख देती हूँ ड्रॉएबल लोगो, जो इमेज है उसका पाथ दे देती हूँ। ओके, और जो मेरा वॉलपेपर्स का देखिए यहाँ पे मेरे डिवाइस में जो यहाँ पे ये आइकॉन दिख रहा है मिपमैप आईसी लॉन्चर इसे बोलते हैं, तो ये चेंज हो जाएगा। ये जो हमने चेंज किया ना मैनिफेस्ट फोल्डर में, यहाँ पर चेंज किया तो वो वहाँ पर भी चेंज हो जाएगा। अभी मैं क्या चाहती हूँ कि ये जो माई वॉलपेपर्स है इसके जगह मैं सिंपली यहाँ पर देखिए मैं चाहती हूँ कि ये जो माई वॉलपेपर्स का टेक्स्ट है इसके जगह मैं कुछ और लिख सकूँ, जैसे कि कृष्णा वॉलपेपर्स। तो मेरे को अब वो चेंज करने के लिए करना क्या होगा, यहाँ पर देखिए वैल्यूज़ के फोल्डर में जाना है। वैल्यूज़ के फोल्डर्स में जाने के बाद स्ट्रिंग्स में जाना है। स्ट्रिंग में जाने के बाद ये जो माई वॉलपेपर्स के है उसको डिलीट कर देना है और वहाँ पे लिखना है क्रिश, जो भी आपको नाम देना होगा आपके एप्लीकेशन का वो। तो यहाँ पर देखिए मैंने कृष्णा वॉलपेपर्स लिख दिया। अभी मैं क्या करती हूँ, सिंपली अपने मोबाइल फ़ोन में जाती हूँ और जो मेरा एप्लीकेशन था उसे यूनिंस्टॉल करती हूँ और यहाँ से फिर से रन करके दिखाती हूँ। तो यहाँ पर देखिए जो हमारा एप्लीकेशन था वो ओपन हो रहा है और यहाँ पे सक्सेसफुली ओपन हो चुका है। तो देखिए हमने जो नाम चेंज किया वो यहाँ पर भी चेंज हो गया। और मैं बैक चले जाती हूँ। बैक जाने के बाद अपने डिवाइस में देखती हूँ कि जो हमने लोगो चेंज किया और नाम चेंज किया वो हुआ है कि नहीं। तो यहाँ पर देखिए जो लोगो था वो एप्लीकेशन का वो भी चेंज हो गया और वो एप्लीकेशन का नाम भी चेंज हो गया है। तो यहाँ पर देखिए एप्लीकेशन खोलते ही ऐसा इंटरफेस आ रहा है। अगर आपको चाहिए कि ये टूल बार भी ना दिखे तो आपको सिंपली करना क्या होगा, आपको ये थीम्स के फोल्डर में जाना है। सबसे पहले themes.xml में जाना है और यहाँ पे डार्क की जगह नो लिख देना है, नो एक्शन बाहर। Same for theme.xml night के लिए भी यहाँ पे भी जाना है और यहाँ पे नो लिख देना है। अभी अपने प्रोग्राम को रन करके देखते हैं। तो यहाँ पर देखिए ये जो टेक्स्ट है वो हट जाएगा। तो हम कुछ सेकंड वेट कर लेते हैं जब तक हमारा प्रोग्राम रन हो रहा है तब तक। तो यहाँ पर देखिए जो वो टेक्स्ट था वो भी हट चुका है और अभी आप हमारे WallpaperApp का इंटरफेस तो देख ही सकते हो। अभी नेक्स्ट वीडियो में हम सीखेंगे कि हम इसमें ऐड कैसे इंटीग्रेट करेंगे और इसे PlayStore में कैसे पब्लिश करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको इस वीडियो के रिलेटेड कोई भी डाउट या इशू होगी तो feel free to comment me in the comment section. Thank you for watching this video.